एक देश के सबसे इंपॉर्टेंट निर्णय उसकी देश की राजधानी में लिए जाते हैं और इसीलिए देश की राजधानी को प्रोटेक्ट करना उतना ही आवश्यक है। दुनिया भर के देश अपनी राजधानियों को एयर डिफेंस सिस्टम की मदद से प्रोटेक्ट करते हैं और कहीं ना कहीं आप देखेंगे भारत के भी दिल्ली को पूरी तरह से एयर डिफेंस सिस्टम से प्रोटेक्ट किया गया है ताकि किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो सके, क्योंकि दिल्ली भारत की judicial, administrative and legislative capital भी है। सो यहां पर इस प्रकार से एयर डिफेंस सिस्टम डिप्लॉय होते हैं, उनके साथ रडार होते हैं और वो आकाश से आने वाले एरोप्लेन, एयरक्राफ्ट, ड्रोन या फिर मिसाइल्स इत्यादि को आकाश में ही नेस्ताबूत कर देते हैं। तो इस प्रकार के रडार सिस्टम होते हैं। भारत के पास ये चार प्रकार के सिस्टम हैं। यहां पर आप देखेंगे कि भारत के पास एक बीएमडी, बीएमडी का मतलब है, देखिए बीएमडी का मतलब क्या है, बीएमडी का मतलब है बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम, जिसके तहत हमने आकाश एयर डिफेंस और साथ ही साथ में हमारा एक पृथ्वी एयर डिफेंस, ये दो प्रोग्राम हैं। ये शॉर्ट रेंज की मिसाइल को टैकल करता है, 2000 किलोमीटर तक की, या फिर एंडो एटमॉस्फेयर में है तो ये 15 से 30 किलोमीटर तक के रेंज में आकाश में मिसाइल्स को ब्रेक कर देता है। वहीं पृथ्वी एडवांस डिफेंस से 100 किलोमीटर प्लस के रेंज तक मारक क्षमता रखता है। हमने ज्यादा लॉन्ग रेंज मिसाइल्स को रोकने के लिए रशिया से S four hundred Triumph system लिया है और इसकी मदद से हम लोग पाकिस्तान या चाइना से आने वाली मिसाइल्स को रोक सकते हैं। इसीलिए इसको पंजाब सेक्टर में डिप्लॉय किया गया। और उसके अलावा जो लो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट है उनके लिए भारत में ड्रोन गाइडलाइंस को लागू किया गया। तो यहां पर आपने मैनपैड्स का भी नाम सुना होगा। मैनपैड्स क्या होता है? मैन पोर्टेबल, जो एक आदमी अपने कंधों पर लेकर चल सकता है और आकाश से आने वाले टारगेट को हिट कर सकता है। यहां पर ये N A S A M NASAMS, ये एयर डिफेंस सिस्टम है नॉर्वे का। यहां पर ये आपको S four hundred air defence system दिख रहा है, इसका भी एडवांस वर्जन आ गया एस फाइव हंड्रेड। ये अमेरिका का पैट्रियोट, ये भी बहुत एडवांस सिस्टम है। इसके अलावा आपने आयरन डोम सिस्टम का भी नाम सुना होगा। लेकिन एक बात और बता दूं, भारत इंडिजनाइज तरीके से एस फोर हंड्रेड से भी ज्यादा एडवांस्ड एयर डिफेंस सिस्टम बनाने वाला है। दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस में आपको दिखेगा खुशा एयर डिफेंस सिस्टम। वो क्या है डिटेल में आगे बात करेंगे।
यहां पर ये वो तीन एयर डिफेंस सिस्टम है जिसकी मदद से Bharat S four hundred long range, Prithvi advance defence and advanced air defence, इसका नाम अश्विनी है और इसका नाम प्रद्युमन है हिंदी में। अब ये ballistic missile defence BMD programme के तहत डेवलप किए गए। किसी कारण से आकाश मिसाइल उतनी ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रही है, इसीलिए क्विक रिएक्शन मिसाइल हमने बराक एयर डिफेंस सिस्टम को शामिल किया है ताकि किसी भी प्रकार से परिंदा पर न मार जाए, मतलब किसी भी प्रकार से कोई अन्य देश हम पर अटैक ना कर दे। तो ये तीन एयर डिफेंस सिस्टम है। अब आप ये भी देखेंगे कि कैसे भारत का एयर डिफेंस सिस्टम काम करता है। सी, आप लोग यहां पर देख रहे होंगे कि एनिमी, दुश्मन ने एक मिसाइल लॉन्च की। जैसे ही इसने लॉन्च की तो यहां पर अलग-अलग प्रकार के इस प्रकार के रडार्स होते हैं। ये रडार्स क्या करते हैं, पहले इसको लोकेट कर लेते हैं, ट्रैक कर लेते हैं किस गति से ये मिसाइल आ रही है, किस दिशा में, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, और उसके बाद में बहुत ताकतवर तरीके से जो क्विक रिएक्शन मिसाइल है, जैसे पृथ्वी एक सक्सेसफुल क्विक रिएक्शन मिसाइल है, आकाश भी है लेकिन आकाश के लिए हमने बराक लिया है, एस फोर हंड्रेड भी है, राइट। तो ये इस तरह से आकाश में सही एंगल पर आकाश में ही ब्रेक डाउन कर दिए जाते हैं। अब ऐसा नहीं है कि अलग-अलग प्रकार के रडार्स को हमने अलग-अलग लोकेशन पर डिप्लॉय करना होता है, क्योंकि ये रेडिएशंस की मदद से जो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स हैं, फॉर एग्जांपल जो मिसाइल है और एयरक्राफ्ट है, उनको रोक सकते हैं। अब आप पूछेंगे सर ये आकाश में क्या उड़ रहा है? ये अवॉक्स airborne warning and control system है, ये अवॉक्स इजराइल का है। भारत के पास भी ऐसा एक नेत्रा है जिसकी मदद से आकाश में भी ये प्लेन उड़ते रहते हैं हमारे, और वो देख लेते हैं, भांप लेते हैं कि भाई एक मिसाइल छोड़ी गई है। तो ये भी अपने आप में 360 किलोमीटर तक की रेंज से आने वाली मिसाइलों को पे नजर रखने का काम करते हैं। भारत ने अपना इंडिजनाइज्ड अवॉक्स बनाया जिसका नाम है नेत्रा। Is it clear? तो ये इस प्रकार से काम करते हैं। <clears throat> अब बात आती है कि भाई हमारा दिल्ली कैसे प्रोटेक्टेड है। तो जैसा मैंने आपको बताया बीएमडी प्रोग्राम के तहत फेज वन दिया है, फेज टू दिया है, हम लोग डेवलप कर रहे हैं कि 2000 किलोमीटर तक की रेंज से और 4.5 मैक स्पीड से कोई मिसाइल आएगी तो उसको फेज वन में हमने डेवलप किया, और ये एएडी और पीएडी की मदद से। अब मैक स्पीड क्या होती है? One Mach is equals to 331 metre per second या फिर 1234 किलोमीटर पर आवर। इस गति से जो मिसाइल चलती है 1234 किलोमीटर पर आवर, मतलब आप इसको 4.5 से मल्टीप्लाई करेंगे, इस स्पीड के मिसाइल को भी आकाश में रोका जा सकता है, उसको ब्रेक कर दिया जाता है। हमेशा रडार का बहुत ताकतवर होना जरूरी है, मिसाइल का क्विक रिएक्शन होना जरूरी है, और इसके अलावा आने वाले समय में 6 से 7 मैक मतलब हाइपरसोनिक मिसाइल भी यदि आएंगी, ये जो 5 मैक तक की मिसाइल होती है वो सुपरसोनिक होती है, तो इनको भी इंटरसेप्ट किया जाएगा and then killed by the मिसाइल। आपने नाम सुना होगा आयरन डोम, उसकी रेंज 70 किलोमीटर की और वो आकाश में छोटे छोटे टारगेट्स को भी डिटेक्ट कर सकता है और उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसके अलावा हमने इस लेयर में S four hundred air defence system भी लगा दिया है। और इस सब के अलावा ये देखिए आकाश इस प्रकार का एयर डिफेंस सिस्टम है, आकाश की रेंज है 25 किलोमीटर, आप देख सकते हैं। और यहां पर एक और नासाम्स जिसके बारे में मैंने बताया था, नॉर्वे का एयर डिफेंस सिस्टम है, इसको भी डिप्लॉय किया हुआ है। यहां पर बराक 8 इसलिए लाया गया क्योंकि आकाश उतना सक्सेसफुल नहीं था। तो ये इस प्रकार से हमारा पूरा एयर डिफेंस सिस्टम है। ये एयर डिफेंस सिस्टम की ये ताकत इतनी होनी चाहिए कि हम लोग ड्रोन को भी रोक सकें। अब ड्रोन के लिए डीआरडीओ ने अलग व्यवस्था कर दी कि ड्रोन को रोकने के लिए भी, क्योंकि ड्रोन का साइज छोटा होता है, वो आसानी से रडार में नहीं आते हैं, तो अलग-अलग प्रकार के रडार्स की आवश्यकता होती है, राइट। बहुत आने वाले समय में तो हाइपरसोनिक मिसाइल्स होंगे, उनको रोकना उतना ही टफ हो जाएगा। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि बीएमडी यहां पर जो नेशनल कैपिटल रीजन है दिल्ली का, including Delhi and uses radar like ELM 2080 Green Pine and ELM 2090 Terra radar system. आप लोग देख सकते हैं ग्रीन पाइन और टेरा रडार सिस्टम, यहां पर ग्रीन पाइन और टेरा रडार सिस्टम, ये यहां पर जो अलग-अलग आपको यहां पर दिख रहे हैं, ये सभी अलग-अलग प्रकार के रडार्स को डिप्लॉय किया गया है ताकि हम किसी प्रकार की हमसे चूक ना हो जाए। और आने वाले समय में हम लोग मुंबई में भी इसी प्रकार का रीजन बना देंगे, क्योंकि दिल्ली के बाद Mumbai is the most important city of India, because Mumbai Mumbai is the commercial capital of India, right. तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। भविष्य में हम लोग देखेंगे कि खुशा एयर डिफेंस सिस्टम ये 2028-29 में बनकर तैयार हो जाएगा और इसका कॉस्ट होगा, इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लगभग 28,000 करोड़ रुपए के करीब डिप्लॉय कर दिए हैं। और हम लोग क्या करेंगे, 150 किलोमीटर रेंज हो, 200 किलोमीटर रेंज हो, 350 किलोमीटर की रेंज, तीनों पर ये उसको टैकल कर लेगा। और दुनिया के पैट्रियट, आयरन डोम और एस फोर हंड्रेड से भी ज्यादा ताकतवर माना जाएगा। तो इस तरह से ये हॉस्टाइल मिसाइल को आकाश में ही रोक लेगा। तो आई थिंक आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं कमेंट में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए सारी की सारी चीजों को क्लैरिटी के साथ समझा दूंगा। आप लोग लगातार जुड़े रहिए UPSC IQ चैनल से और, और साथ ही साथ में हरियाणा के अड्डा 24/7 चैनल, हरियाणा के स्टडी आईक्यू चैनल से भी आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। So God bless you all. आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और अगला टॉपिक किस पर चाहते हैं वो भी आप जरूर बताएंगे। God bless you all, thank you so much, जय हिंद।